महिला और 2 बच्चों पर चाकू से वार हुआ है। चाकू से वार के बाद महिला का रेता गया गला। तीनों को अस्पताल में भर्ती कराया गया है। झोटवाड़ा के निवारू की घटना है ये। महिला के देवर ने ही घटना को अंजाम दिया है। बड़ी अपडेट आपको दे दें, महिला और 2 बच्चों पर चाकू से वार यहां पर हुआ है और चाकू से वार के बाद महिला का गला जो है वो रेता गया है। बड़ी अपडेट इस वक्त की आपको बता दें। राकेश दाधीच हमारे साथ फोन लाइन पे जुड़ गए हैं। राकेश, ये पूरा मामला क्या है बताइए पहले,
ये झोटवाड़ा थाना इलाके की घटना है, जहां पर देवर ने भाभी, भतीजा और भतीजी पर चाकू से गला रेत कर उनको घायल किया है। आनन फानन में पड़ोसियों ने एसएमएस अस्पताल में भर्ती कराया है। करीब 8:25 पे घटना कारित हुई थी। पुलिस को सूचना दी गई है और पुलिस मौके पर गई है। फिलहाल पूरी जो टीम है वो मौके पर जांच कर रही है। देवर फरार चल रहा है, उसकी गिरफ्तारी के प्रयास में पुलिस जुटी हुई है और जो तीनों को भर्ती कराया गया है उनका इलाज अभी जारी है। चिकित्सकों की निगरानी में इलाज जारी है। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि जिस तरह से इस घटना को अंजाम दिया गया है उसके पीछे का सच अब पुलिस जानने में लगी है कि क्या कारण थे कि तीनों पर बेरहमी से जानलेवा हमला किया गया। जी,
और साथ ही अभी पुलिस की क्या कुछ कार्रवाई अभी तक हो पाई है, क्या कुछ एक्शन?
पुलिस के जो अधिकारी है वो मौके पर पहुंचे हैं। खुद डीसीपी वेस्ट अमित कुमार इस घटना के बारे में जानकारी ले रहे हैं। साथ ही घटना स्थल पे भी वो अब रवाना हो चुके हैं, वहां पर मौके पर जाएंगे। क्योंकि ये पूरी घटना झोटवाड़ा के लक्ष्मी नगर की है, जहां पर ये घटना घटित हुई है वहां पर पुलिस के अधिकारी जा रहे हैं। एफएसएल की टीम को भी मौके पर बुलाया गया है, वो भी साक्ष्य जुटाएगी। लेकिन तीनों को पड़ोसियों ने भर्ती करवाया एसएमएस अस्पताल में, जहां पर चिकित्सकों की निगरानी में इलाज जारी है। घटना का क्या कारण है ये जब देवर पकड़ में आएगा, जब पुलिस इसके वारदात का जो पीछे का जो षड्यंत्र है उसका खुलासा करेगी। जी।
ठीक है, आपका बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए।